Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study Band. So friends, हमने लास्ट लेक्चर में वेक्टर चैप्टर को कंप्लीट करके अपनी लास्ट वीडियो में वेक्टर चैप्टर के एमसीक्यू पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी की थी। अगर बच्चों आपने अगर वो नहीं देखा है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। So guys, today we are going to start with a new chapter that is relation and function. हम रिलेशन फंक्शन को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैं आपको बता दूं, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आपको सेट थ्योरी अच्छे से आना चाहिए, उसके बेसिक कंसेप्ट आपको आने चाहिए। अगर किसी बच्चे ने अभी तक सेट थ्योरी के चैप्टर को नहीं पढ़ा है, मैंने उस पर भी वीडियो अपलोड कर रखी है, आप उसे भी ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपने सेट थ्योरी को पढ़ रखा है, आपको वो चैप्टर अच्छे से आता है। अगर वो चैप्टर अगर आपको अच्छे से आता है तो इस चैप्टर को आप इजीली समझ पाएंगे। इस चैप्टर के अंदर हम काफ़ी बेसिक चीज़ें पहले समझेंगे, जैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट के बारे में देखेंगे, डोमेन, रेंज, कोडोमेन और भी काफ़ी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। So guys, relation and function को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, हम पहले सेट को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि सेट क्या था। हम कई एक सेट ले लिया, जैसे वन टू थ्री, ये एक सेट ए है, एक बी सेट ले लिया फोर फाइव सिक्स, तो ये हमारे दो सेट हैं A and B set. So guys, इनके बीच में क्या रिलेशन है वो हम कैसे डिफाइन करेंगे, वो इस चैप्टर में, इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, रिलेशन को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होते हैं। ठीक है, ये ऑर्डर पेयर कैसे लिखते हैं उसको जानेंगे। इसको जनरली हम एक्स वाई की एक्स कॉमा वाई की फॉर्म में लिख सकते हैं। कैसे, मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। सो गाइज, यहाँ पे आपके सामने एक टेबल लिया है मैंने। इस टेबल के अंदर मैंने कुछ एनिमल्स के नाम लिए हैं और यहाँ पे मैंने उनका एवरेज लाइफ स्पैन लिया है और यहाँ पे मैंने उनका मैक्सिमम लाइफ स्पैन लिया है, या लाइफ टाइम बोल सकते हो कि वो उनकी एज के रिगार्डिंग क्या है। सो, सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे कैट है, कैट का एवरेज लाइफ टाइम क्या है 12 एंड मैक्सिमम इज 28। तो हम डाटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसमें, एक ऑर्डर्ड पेयर में कर सकते हैं। ये ऑर्डर्ड पेयर क्या है, यहाँ पे आप देखेंगे हम एक सीक्वेंस में इनको अरेंज करेंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे मैंने ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा 12 कॉमा 28। ये क्या है, ये 12 आपको यहाँ पे आप डाउन में देखेंगे, यहाँ पे मैंने 20 और 50 लिखा है। तो ये 20 क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, this first term 20 represent average life time कितनी है, एंड नेक्स्ट 50 जो है ये रिप्रेजेंट कर रहा है मैक्सिमम लाइफ टाइम कितनी है इन एनिमल्स की।
सो गाइस अब आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे कि एक गिवन डाटा का हमने ऑर्डर पेयर में कैसे रिप्रेजेंट किया है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले कैसे रिप्रेजेंट किया है, 12, 28। 12 हमारा फर्स्ट क्या रिप्रेजेंट करेगा, एवरेज को, और ये 28 रिप्रेजेंट करेगा मैक्सिमम को। सिमिलरली आगे की एग्जांपल्स भी आपको इसी तरह से रिप्रेजेंट कर रही होंगी। जैसे 15 यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एवरेज, एंड 30 रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, यस मैक्सिमम लाइफ टाइम को। ऐसे ही 8 रिप्रेजेंट कर रहा है एवरेज को, 20 रिप्रेजेंट कर रहा है मैक्सिमम को, एंड सो ऑन। तो इस तरह से हम किसी भी डाटा को हम एक ऑर्डर्ड पेयर में लिख सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट्स। तो सबसे पहले आप देखिए मैं यहाँ पे क्या ले रहा हूँ, एक सेट ले रहा हूँ ए, जिसकी मैं वैल्यू ले रहा हूँ ए कॉमा बी कॉमा सी, और अनदर सेट बी लिया है मैंने और इसकी वैल्यू ली है मैंने 1 2, ठीक है, 1 2 मैंने एक वैल्यू ली है। अब इन दो सेट को भी हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये सेट आपस में भी क्या हो सकते हैं, मल्टीप्लाई हो सकते हैं, ठीक है। उस मल्टीप्लाई को मैं क्या बोलूंगा, कार्टेशियन बोलूंगा। तो ए क्रॉस बी जो है इसको मैं बोलूंगा ए कार्टेशियन बी। तो इसका क्या मतलब है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं कि ये ए जो है, ए सेट का जो पहला एलिमेंट है ए, ये किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, 1 से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो इसको मैं लिख सकता हूं ए कॉमा वन। इसी तरह यही ए बी सेट के सेकंड एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो इसे हम लिख सकते हैं ए कॉमा टू। आई होप आपको क्लियर है। ऐसे ही हम आगे फर्दर मल्टीप्लाई करके लिख सकते हैं, जैसे बी कॉमा वन करके, देन बी कॉमा टू करके लिख सकते हैं। ऐसे ही हम सी कॉमा वन करके लिख सकते हैं एंड लास्ट सी कॉमा टू। तो गाइस इस तरह से हम दो सेट को आपस में क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस इसको आप जब प्रोनाउंस करोगे तो आप इसे प्रोनाउंस करोगे कैसे, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट से, ठीक है। इसे मल्टीप्लाई नहीं बोलोगे, हालांकि मल्टीप्लाई होता हुआ दिख रहा है आपको, पर इसे जब आप प्रोनाउंस करोगे तो आप कार्टेशियन प्रोडक्ट करके बोलोगे इसे, ठीक है गाइस। तो ये हमारे क्या हो गए, सेट ए और सेट बी के कार्टेशियन प्रोडक्ट हो गए। सो यहां आप देखेंगे हम किसी भी ऑर्डर्ड पेयर को लिख सकते हैं किस फॉर्म में, x कॉमा वाई की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अभी आपको याद आ रहा होगा, अभी हमने पीछे जब ब्रैकेट स्टार्टिंग फर्स्ट स्लाइड देखी तो हमने क्या देखा था, हमने जो x था वहां पे क्या लिया था, एवरेज लाइफ टाइम लिया था एनिमल्स का, और y में हमने क्या लिया था, मैक्सिमम लाइफ टाइम लिया था एनिमल्स का। तो गाइस इसी तरह से हमने एक पैटर्न बना लिया ना कि स्टार्टिंग में x की जगह हम क्या ले रहे हैं, y की जगह हम क्या ले रहे हैं। अगर हम इसे एक कोऑर्डिनेट प्लेन में ड्रॉ करेंगे तो हम x में क्या रिप्रेजेंट करेंगे, ये x एक्सिस होता है, ये y एक्सिस होता है, ठीक है। तो हमारा x एक्सिस पे क्या आ जाएगा, एवरेज लाइफ स्पैन आ जाएगा, ठीक है। और y एक्सिस पे हमने क्या ले लिया, मैक्सिमम लाइफ स्पैन ले लिया एनिमल्स का। तो इस तरह से हम किसी भी ऑर्डर्ड पेयर को ए एक्स कॉमा वाई की फॉर्म में लिख सकते हैं। I hope आपको ये क्लियर है, ठीक है। इसी तरह हमने दो सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट करके भी देखा पिछली स्लाइड पे, ठीक है, वो भी क्लियर है। अब आपका मेन पॉइंट आपने यहाँ पे याद रखना है, वो मेन पॉइंट क्या है कि two ordered pair are equal. अगर हम दो ऑर्डर पेयर को इक्वल बोलते हैं तो किस कंडीशन पे हम उनको इक्वल बोलते हैं, इसको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको तो कंडीशन क्या है, if and only if the corresponding first element are equal and the second element are also equal. It means मैं यहां पे एग्जांपल लेता हूं कि अगर हमारा कोई ए सेट है वन कॉमा टू और बी सेट है ए कॉमा बी, तो ये दोनों कब मैं बोलूंगा कि ए और बी सेट क्या है, इक्वल है, या मैं इनको कब बोलूंगा कि ये ऑर्डर पेयर जो हैं ये इक्वल हैं, जब इसका एलिमेंट इसके एलिमेंट के फर्स्ट एलिमेंट के इक्वल होगा। इसी तरह इसका सेकंड एलिमेंट इसके सेकंड एलिमेंट के साथ क्या होगा, इक्वल होगा। तब जाके मैं बोलूंगा कि ये दोनों क्या हैं, कैसे ऑर्डर पेयर हैं, इक्वल ऑर्डर पेयर हैं। I hope आप थोड़ा सा समझ पा रहे हैं इसको कि कैसे किया जा रहा है। चलिए एक एग्जांपल देखते हैं, फिर आपको अच्छे से समझ आ ही जाएगा। तो गाइज यहां पे आप देख रहे हैं example, if x plus one comma y minus two is equal to three comma one, find the value of x and y. बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे x और y की वैल्यू बतानी है। सो, आप इसको क्या मान लीजिए, a मान लीजिए, इसको b मान लीजिए। तो ये आपको दो ऑर्डर पेयर दे रखे हैं। आइए सोल्यूशन करते हैं इसका। आपको a order pair दे रखा है equal to b order pair के। तो ये इक्वल कब होते हैं, मैंने अभी आपको समझाया कि जब इसके फर्स्ट एलिमेंट दूसरे वाले के क्या हो, इक्वल हो, एलिमेंट के इक्वल हो। तो आप देखेंगे यहाँ पे x प्लस वन जो है वो दूसरे एलिमेंट के किसके बराबर होगा, थ्री के बराबर होगा। इसी तरह से आप बोल देखेंगे y माइनस टू वो बराबर होगा वन के, ठीक है, क्योंकि first element of first order pair is equal to first element of second order pair. तो यहाँ पे आप इसे इजीली सॉल्व, सॉल्व कर सकते हैं। जब वन वहां पे जाएगा तो वहां पे क्या हो जाएगा, थ्री माइनस वन, तो x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी दैट इज टू।
बड़े आसानी से आप इसको निकाल सकते हैं। इसी तरह आप यहाँ पे y की वैल्यू निकाल सकते हैं। टू को वहां पे भेजेंगे तो टू को जब वहां पे भेजा तो वन प्लस टू हो जाएगा। तो जैसे वन प्लस टू हो गया तो आपका आंसर आ गया दैट इज थ्री. तो इस तरह से आपने x और y की वैल्यू निकाल ली है। यही आपको क्वेश्चन में पूछा गया था। तो गाइस यहाँ पे अभी तक हमने क्या सीखा कि हम किसी भी ऑर्डर पेयर को x, y की फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। फिर हमने कोई दो सेट ले लिए, उनका हमने क्या करना सीखा, उसका हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट सीखा कि हम उसको कैसे कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं। उसके बाद हमने क्या ले लिया, सेट ए ले लिया और सेट बी ले लिया और उनका हमने क्या सीखा, कार्टेशियन प्रोडक्ट करना सीखा। ठीक है गाइस, अभी तक आपको ये चीज समझ आ गई होगी। Now let's move to the next slide. Next अभी हम पढ़ेंगे रिलेशन क्या होता है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से आपका मेन चैप्टर स्टार्ट होता है। रिलेशन के बारे में समझेंगे कि रिलेशन क्या होता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए, मैंने आपको मैपिंग के फॉर्म में आपको एक सेट P दे रखा है और एक सेट Q दे रखा है, आप इजीली देख पा रहे हैं। और P सेट के अंदर आप एलिमेंट्स को देखेंगे फटाफट, that is A, B and C, तीन एलिमेंट दे रखे हैं। और Q सेट में आपको एलिमेंट्स दे रखे हैं red, black, green, pink and blue. तो ये आपके फाइव एलिमेंट्स आपको कहां मिल रहे हैं, सेट Q के अंदर मिल रहे हैं। तो गाइज अभी हमने स्टार्टिंग में क्या पढ़ा, हमने P सेट A और सेट B का क्या पढ़ा, कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ा। इसी तरह हम यहां पे भी क्या कर सकते हैं, इस P और Q सेट का कार्टेशियन प्रोडक्ट कर सकते हैं। तो जल्दी से आप करके बताइए, अभी हमने सीखा तो आप कैसे करेंगे। तो आपको मैंने बताया कि पहला सेट अगर P लेते हो तो इसका पहला एलिमेंट सेट Q के हर एक एलिमेंट के साथ क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, है ना। अभी हमने पीछे सीखा, तो हम उसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, जैसे मैं यहां पे कर रहा हूं A कॉमा रेड, ये हो गया। इसी तरह से ये A क्या करेगा, बाकी ब्लैक के साथ मल्टीप्लाई होगा, A कॉमा ब्लैक, ठीक है गाइस। ऐसे ही आगे A किससे मल्टीप्लाई होगा, ग्रीन के साथ, तो मैं लिख सकता हूं A comma green and so on. ऐसे मैं इसे बहुत सारे लिख सकता हूं, कहां तक, रेड ए कॉमा पिंक करूंगा, ए कॉमा ब्लू करूंगा, ए के सारे खत्म हो गए, फिर मैं बी को लेके स्टार्ट करूंगा, वो क्या हो जाएगा, जैसे मैं बी का यहां पे लिख के दिखाता हूं, बी कॉमा रेड, ठीक है, ऐसे B comma black and so on, ऐसे भी बी के सारे कंप्लीट हो जाएंगे। फिर मेरे सी के स्टार्ट हो जाएंगे, सी के जैसे स्टार्ट होता है C comma red, इसी तरह से हम सी को भी सारे का सारा मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा ये क्लोज हो जाएगा। तो गाइज इस काफी बड़ा हो जाएगा, तो मैं इसलिए डॉट डॉट लगा के सिर्फ इंपॉर्टेंट कैसे किया मैं आपको वो दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे मेन चीज आपने क्या सीखी, आपने सेट पी एंड क्यू का कार्टेशियन प्रोडक्ट सीखा कि इसको कार्टेशियन प्रोडक्ट हम कैसे करते हैं। तो इस तरह से हम कार्टेशियन प्रोडक्ट करते हैं। अब हमने यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे जो ये लाइन दे रखी है, ये मैपिंग जो दे रखी है A to red, then B to black, then B का एक और है that is blue, and C का है दैट इज पिंक। तो एक मैपिंग दे रखी है, it means there is a relation between P and Q. तो पी और क्यू के बीच में क्या है, एक रिलेशन है, उसको यहाँ पे दिखा रखा है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूं कि यह क्या है, रिलेशन क्या है, ए कॉमा रेड, ये रिलेशन दे रखा है, और क्या दे रखा है, B comma black, good, next और क्या दे रखा है, B comma blue, very good, and C comma pink. तो गाइज ये आपको क्या दे रखे हैं, ये आपको रिलेशन दे रखा है, ठीक है। सेट पी और क्यू का रिलेशन आपको दे रखा था, वो कैसे दे रखा था मैंने उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करके दिखा दिया, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये सारी चीजें जो मैंने सेट आर में ली हैं ये आपको कहाँ दिखेंगी, ये आपको इस P and Q Cartesian product में दिखेंगी। I hope आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो जैसे आप ए और रेड को देखिए, यहाँ पे मैंने ए और रेड ले रखा है, ये सेम चीज आपको इस कार्टेशियन प्रोडक्ट में भी दिख रही होगी, ए कॉमा रेड। इसी तरह आपको बी कॉमा ब्लैक जो मैंने यहाँ पे रिलेशन ले रखा है, ये भी आपको कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे बी कॉमा ब्लैक आपको रिलेशन दिख रहा होगा। तो गाइस मेरा कहने का मतलब क्या है, जो ये रिलेशन आपको दे रखा है आर, ये सारा का सारा आपको वैल्यू, इसकी जो आर की वैल्यू है ये कहां पे दिख रही है, इस पी कार्टेशियन क्यू में आपको दिख रही है। नाउ आप कह सकते हैं इसको देख के कि जो हमारा रिलेशन है that is a subset of किसका, पी कार्टेशियन क्यू का क्या है, सबसेट है। तो यहां से हमने सीखा कि सारी की सारी जो वैल्यू इसकी क्यू आर की है वो कहां पे मिलेगी आपको, पी कार्टेशियन क्यू में मिलेंगी। तो इस तरह से हमने एक न्यू प्रॉपर्टी सीख ली यहां से, that is कि जो रिलेशन होता है वो कार्टेशियन प्रोडक्ट का क्या होता है, सबसेट होता है। I hope आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ आ गई होगी। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
If A and B are two non-empty set, then the relation from A to B is a subset of product set A cross B, that is A Cartesian B का। तो अभी हमने देखा कि जो रिलेशन बनता है हमारा A to B, जो अभी हमारा पीछे जो रिलेशन बना वो कहां से कहां बना, P से Q पे रिलेशन बना, ठीक है। यहाँ पे ABC लिखी हुई थी, तो यहाँ से ऐसे ऐसे रिलेशन बन रहे थे। तो हमने देखा ये जो जितना भी रिलेशन था ये क्या है, ये सबसेट है किसका, product of A cross B, मतलब product of P cross R या P Cartesian R का जो हमारा प्रोडक्ट आया उसी का ये क्या है, सबसेट होता है। I hope आपको ये लाइन क्लियर होगी। Now relation को हम देख सकते हैं किसमें, ऑर्डर फॉर्म में देख सकते हैं, हम इनको देख सकते हैं मैपिंग में देख सकते हैं, हम इनको टेबल में और ग्राफ में भी देख सकते हैं, ठीक है। आइए मैं आपको दिखाता हूं एग्जाम्पल के साथ। तो गाइज यहाँ पे मैंने क्या ले रखा है, रिलेशन दिखा रहा हूं इन टेबल, टेबल की फॉर्म में दिखा रहा हूं। मैंने x, y ले लिया, तो मैंने आपको यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक रिलेशन है, ठीक है। और ये सारी चीजें क्या है, ये x, y की फॉर्म में है, मतलब एक ऑर्डर पेयर में है। ऑर्डर क्या हो गया, ये सारी की सारी जो टर्म है जो मैं टिक कर रहा हूं three seven zero minus two minus five three, ये सारी की सारी चीजें आपको किससे बिलोंग करती हुई दिखेंगी, आपको x से बिलोंग करती हुई दिखेंगी। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो x है ये सारी चीजें x की हैं। तो आप देख पा रहे हैं जो स्टार्टिंग में टर्म हमने लिखी है ब्रैकेट के अंदर वो सारी की सारी किससे बिलोंग कर रही हैं, वो x से बिलोंग कर रही हैं। इसी तरह से जो मैंने ब्रैकेट के अंदर सेकंड टर्म लिखी है that is four हो गया, टू हो गया, तो ये सारी चीजें आपको किसके अंदर दिखेंगी, y के अंदर दिखेंगी। तो गाइस ये एक पैटर्न है, एक ऑर्डर है, तो इसलिए हम इसको ऑर्डर पेयर बोलते हैं। तो यहाँ पे हम रिलेशन को टेबल की फॉर्म में भी रिप्रेजेंट करके दिखा सकते हैं, ठीक है गाइस। I hope आपको ये क्लियर होगा। Now move करते हैं नेक्स्ट, हम यहाँ पे रिलेशन को मैपिंग की फॉर्म में भी दिखा सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं इसको सेट ए ले लेता हूँ, इसको सेट बी ले लेता हूँ, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, इनकी मैपिंग कर दी है। जैसे यहाँ पे मैंने रिलेशन, ये रिलेशन दिखाया हुआ है, ये रिलेशन जो है ये मैपिंग के थ्रू रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। जैसे टू किसके साथ रिलेशन दिखा रहा है, सिक्स के साथ दिखा रहा है, और यहाँ पे ही टू किसके साथ दिखा रहा है, यहाँ पे फोर के साथ भी दिखा रहा है। तो आप देख सकते हैं कि टू का रिलेशन किसके साथ है, सिक्स के साथ, और टू का रिलेशन किसके साथ है, फोर के साथ भी है। तो इस तरह से हम रिलेशन दिखा सकते हैं मैपिंग की फॉर्म में भी, ठीक है गाइस। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट। तो गाइस इन शॉर्ट अगर मैं आपको सम अप करूं तो मैं आपको बता रहा हूं कि जो हमारे रिलेशन है वो क्या होता है, it is a nothing, it is just a set of pairs of input and output values. ये एक इनपुट और आउटपुट वैल्यू का सेट होता है। कैसे होता है आइए थोड़ा देखते हैं इसे।
यहाँ पे मैंने ऑर्डर पेयर लिए हैं। ऑर्डर पेयर आपको पता है x कॉमा वाई की फॉर्म में मैं, मैंने आपको दिखाया था। तो यहाँ पे जो x है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, it just represent input value को रिप्रेजेंट कर रहा है। और जैसे आप कोई इनपुट दोगे तो आपको क्या मिलेगा, एक आउटपुट मिलेगा, एंड y उसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे हम इस तरह से ऑर्डर पेयर को लिख सकते हैं। ये मैंने यहाँ पे वैल्यूज लिखी हैं। नाउ मैपिंग डायग्राम में देखते हैं, जिसमें हम एरो डायग्राम भी बोलते हैं उसको। तो यहाँ पे क्या है, हम एक x ले लिया या इनपुट बोल लो, और यहाँ पे y ले लिया या आप उसे आउटपुट बोल लो। तो यहाँ पे इनको हम मैपिंग की फॉर्म में दिखा रहे हैं या एरो की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हुए दिखा रहे हैं, तो इसलिए हम इसे मैपिंग डायग्राम भी बोलते हैं। अभी आपको बताया टेबल दिखाया था, टेबल की फॉर्म में भी हम इनको रिप्रेजेंट करते हैं और ऐसे ही हम इसको ग्राफ की फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। I hope आपको एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा रिलेशन का कि रिलेशन को हम किस तरह से डिफाइन करते हैं या किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए अब मूव करते हैं और कुछ बेसिक टर्म्स को सीखते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आपने देखा कि जो x वैल्यू है ये क्या थी, ये एक आपको इनपुट थी, ठीक है। और जो इनपुट होती है वो वैल्यू कैसे होती है, वो एक इंडिपेंडेंट वैल्यू होती है, मतलब वो कुछ भी हो सकती है, ठीक है। अभी इसको कैसे इंडिपेंडेंट कुछ भी, अभी आपको एग्जांपल दूंगा, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसीलिए हम इनको किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं या हम इसको किस तरह से प्रोनाउंस करते हैं, इनको हम डोमेन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, domain. This is the main part है, आपको ये याद रखना है। डोमेन किसको बोला जाता है, तो इनपुट को बोला जाता है। इट मींस एक्स वैल्यूज को हम डोमेन बोलते हैं। चलिए अब y वैल्यू जो है मैंने आपको बताया था, y की जितनी भी वैल्यूज हैं हम उनको क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं। और ये आउटपुट किसके ऊपर डिपेंड करेगी, ऑफ कोर्स इनपुट के ऊपर करेगी। तो that is why it is also known as a dependent variable. इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल बोलते हैं। और इसको दूसरा नाम दे रखा है दैट इज रेंज. तो रेंज के नाम से भी हम इसको याद रखेंगे, आगे आपको इन पे क्वेश्चंस भी दिखेंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो गाइज यहाँ पे आप देखेंगे मैंने आपको यहाँ पे पी सेट दे रखा है और यहाँ पे मैंने एक क्यू सेट दे रखा है। आपको पहले भी यही एग्जांपल ली थी, मैंने वही रिपीट कर लिया ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। तो यहाँ पे ये ए टू रेड क्या है, रिलेशन है, बी टू ब्लैक क्या है, रिलेशन है, ऐसे ही बी टू ब्लू भी रिलेशन है और सी टू पिंक भी एक रिलेशन है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वैल्यूज रिलेशन की लिख रखी हैं कि जो रिलेशन आर है वो किस तरह से डिफाइन हो रहा है इस मैपिंग फिगर में या एरो डायग्राम में। तो आप देख रहे हैं ए रेड है, बी ब्लैक है, B blue and C pink है। ठीक है गाइज, तो यहां पे आप देखेंगे जो पी के एलिमेंट्स हैं वो पी के एलिमेंट्स आप देख पा रहे हैं। पी के एलिमेंट्स क्या क्या हैं, that is A B, C. तो गाइस इन सभी एलिमेंट्स को हम किस नाम से पुकारते हैं? आपको भी बताया था, इनको हम क्या बोलते थे? इनको हम इनपुट भी बोलते थे। और ये कैसी वेरिएबल्स होते हैं? ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं? डोमेन भी बोला जाता है। अभी हमने पिछली स्लाइड में सीखा है कि डोमेन किसको बोलते हैं? एक्स की वैल्यूज को बोलते हैं, दे आर इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। ऐसे हमने देखा था कि क्या देखा था? आउटपुट को देखा था, वाई वैल्यूज को हम क्या बोलते हैं? आउटपुट भी बोलते हैं, ठीक है। तो और ये कैसी होती हैं? ये डिपेंडेंट होती है। किसके ऊपर डिपेंड होती हैं? ऑफ कोर्स इनपुट के ऊपर डिपेंड होंगी, तो इसलिए हम इसको रेंज भी बोलते थे, ठीक है गाइस। तो रेंज आप बताएंगे कि रेंज क्या है। तो गाइस रेंज वही है जो आपको ए के साथ रिलेशन दिख रहा है। तो यहाँ पे ए का रिलेशन किसके साथ दिख रहा है? रेड, रेड के साथ, तो रेड आ जाएगा। बी का रिलेशन किसके साथ दिख रहा है? ब्लैक, ब्लैक आ जाएगा। बी का रिलेशन और किसके साथ है? ब्लू के साथ भी है, तो ब्लू भी आ जाएगा। और सी का रिलेशन पिंक के साथ है, तो पिंक आ जाएगा। बाकी नहीं आएंगे, बाकी ग्रीन नहीं आएगा। आप देखें ग्रीन यहां पे नहीं आया, ठीक है। तो ग्रीन क्या नहीं है, रेंज में फॉल नहीं करता। अब क्यों नहीं करता आप समझ पा रहे होंगे कि यहां पे जिसका रिलेशन होता है तो जो एक्स वैल्यू है, यहां पे हमने क्या ली है, ये एक्स था और ये क्या था, रेड वाई था, ठीक है। मतलब ये एक्स वैल्यूज हैं पी और ये क्यू की कौन सी वैल्यूज हैं, ये वाई वैल्यूज हैं। इसलिए हम एक्स को क्या बोलते हैं, इनपुट बोलते हैं, वाई को क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं। तो इसी तरह से जिसको हम इनपुट बोलते हैं उसको हम डोमेन भी बोलते हैं, अभी हमने सीखा। और जो आउटपुट होती है हम उसको बोलते हैं रेंज, ठीक है। सिर्फ जो वैल्यू हमने ली है उसी को हम रेंज में इन्वॉल्व करेंगे, बाकी वैल्यूज जो कोई रोल रिप्रेजेंट नहीं कर रही उसको हम नहीं काउंट करेंगे, ठीक है गाइस। तो यहां पे हम इनको एक दूसरा नाम भी है, मैं यहां पे आपको लिख के दिखा देता हूं। जो डोमेन है इसको हम प्री इमेज के नाम से भी जानते हैं, या इसको बोल सकते हैं कि डोमेन क्या है, प्री इमेज होती है, और जो रेंज है दैट इज इमेज। तो इमेज किसकी होगी, आपको इमेज प्री इमेज की ही दिखेगी, ठीक है। जिसकी प्री इमेज होगी वही आगे इमेज बना सकता है। इस तरह से आप थोड़ा याद करके याद रख सकते हैं। कुछ आप लिंक फ्रेम कर लीजिए कि जिसकी प्री इमेज है वही इमेज दिखाएगा, ताकि आपको थोड़ा याद हो जाए, ठीक है। तो प्री इमेज किसको बोलते हैं, डोमेन को बोलते हैं, और इमेज किसको बोलते हैं, रेंज को बोलते हैं। वेरी गुड। तो गाइस अभी हम एक चीज और देखेंगे कि जो सेट क्यू है, आप देखेंगे सेट क्यू वो क्या है, उसके अंदर क्या क्या है वैल्यूज, रेड है, ब्लैक है, ठीक है, ग्रीन है, पिंक है और ब्लू है। तो ये सारी वैल्यूज को हम सेट क्यू के अंदर लिया है और इसी को हम बोलते हैं कोडोमेन। क्या बोलते हैं? कोडोमेन बोलते हैं। ठीक है, तो यहीं से हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, जो रेंज है वो हमेशा क्या है, सबसेट होती है किसकी, कोडोमेन की। कोडोमेन की आपको रेंज क्या मिलेगी, सबसेट मिलेगी। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको भी याद रख सकते हैं। तो ये स्लाइड में अभी हमने क्या सीखा, हमने डोमेन के बारे में सीखा, हमने रेंज के बारे में सीखा, हमने कोडोमेन के बारे में सीखा। तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, इसको आप याद रखें। इसको इसकी इसी के ऊपर आपको क्वेश्चंस दिखेंगे। अब उन क्वेश्चंस को कैसे हम सॉल्व करेंगे, आइए एक एग्जांपल से थोड़ा समझते हैं। तो गाइज अभी मैंने आपके सामने एक एग्जांपल ली है। यहाँ पे एग्जांपल देखिए, लेट ए, ए आपको एक सेट दे रखा है, that is one two three four five six. Define a relation R, हमने खुद से एक रिलेशन आर बनाना है from A to A. Relation क्या होना चाहिए, एक्स कॉमा वाई। आपको बताया एक्स कॉमा वाई क्या होता है, ऑर्डर पेयर होता है, जिसके अंदर y है, y is equal to x plus y. अभी मैंने आपको बताया y क्या होता है, डिपेंडेंट होता है, जिसको हम आउटपुट बोलते हैं, और x क्या है हमारा, इंडिपेंडेंट, जिसको हम इनपुट बोलते हैं। ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे, थोड़ा इजीली आप याद रख पाएंगे। तो चलिए जल्दी से हम क्या करते हैं, रिलेशन ड्रॉ करते हैं। तो रिलेशन कैसे बनेगा, यहां पे आपको क्या दे रखा है, y is equal to x plus one. तो आपने इनपुट लेते जाना है, आपको आउटपुट मिलता जाएगा। तो हम यहाँ पे रिलेशन ड्रॉ कर रहे हैं, रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो रिलेशन आ जाएगा हमारा x comma one. तो x जो है वो आप कहां से लोगे, इसी सेट A से लोगे ना, सेट A की वैल्यू। तो पहली वैल्यू अब देखिए क्या है, वन। तो अब जैसे x one लेते हो तो y क्या आ जाएगा, तो आपने यहाँ पे x को यहाँ पे वन पुट करके देखना है। तो जैसे यहाँ पे x की जगह आप वन वैल्यू रखोगे तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा, टू। तो y आपको मिल जाएगा टू। तो मतलब आपने यहाँ पे सीखा, जैसे आपने इनपुट दिया वन का, आपको आउटपुट मिल गया टू। ठीक है, चलिए इसी तरह से आप क्या करेंगे, आगे टू पुट करेंगे x की जगह तो आपको y की वैल्यू मिल जाएगी, दैट इज थ्री. चलिए आगे करते जाइए, ठीक कर रहे हैं। थ्री पुट करोगे तो क्या वैल्यू मिलेगी, फोर। ऐसे ही आप फोर वैल्यू पुट करोगे x की जगह तो y की जगह क्या मिलेगा, फाइव। ऐसे ही हम फाइव पुट करेंगे x की जगह तो y मिलेगा सिक्स। ठीक है, अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे, मैं यहाँ पे करके दिखाता हूं, जैसे मैं x को सिक्स पुट करता हूं, ठीक है, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, y दैट इज सेवन. तो यहां पे मैं लिख सकता हूं सिक्स कॉमा सेवन।
बिल्कुल नहीं लिख सकता। क्यों नहीं लिख सकता? X तो हमारा किससे बिलोंग कर रहा है, सिक्स बिलोंग कर रहा है, जो सेट में दे रखा है सिक्स, बिल्कुल ठीक है। पर y की वैल्यू क्या आ रही है, सेवन आ रही है, जो हमें सेट में गिवन नहीं है, तो इसीलिए हम इसको नहीं लिखेंगे। I hope आपको क्लियर है। चलिए मैं इसको थोड़ा इरेज कर देता हूं। तो हमारे पास अभी तक रिलेशन डिफाइन हो गया है, वो कहां तक है, वो यहीं तक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने रिलेशन निकाल लिया है। अब हमने आगे क्वेश्चन में क्या पूछा है वो देखते हैं। Depict this relation using an arrow diagram. आपने इस रिलेशन को एरो डायग्राम से बताना है एंड आफ्टर that आपको क्या दिखाना है, write down the domain, codomain and range of relation. तो आपको डोमेन निकाल के दिखानी है, कोडोमेन निकालनी है इस क्वेश्चन की, और रेंज निकालनी है कि हम ये सब चीजें कैसे निकालते हैं। चलिए वन बाय वन हम इसको निकालते हैं। पहले हम इसको एरो डायग्राम से रिप्रेजेंट करके दिखाते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने एक एरो डायग्राम से इनको रिप्रेजेंट करके दिखा दिया है। तो आप इसको ए सेट ले लीजिए और यहाँ पे भी आप क्या लेंगे, ए, क्योंकि ए टू ए रिलेशन बन रहा है। तो यहाँ पे मैंने रिलेशन को लिख लिया है one comma two, two comma three, three comma four, four comma five and five comma six. तो यहाँ पे आप इजीली देख पा रहे हैं कि रिलेशन यहाँ पे किस तरह से बना हुआ है, ठीक है। ये मैपिंग हो रखी है, एरो डायग्राम से भी हम रिप्रेजेंट करते हैं, मैंने आपको बता दिया है। चलिए अब आपने डोमेन बतानी है कि डोमेन क्या है, ठीक है। और डोमेन का दूसरा नाम क्या है, जल्दी से बताइए, जल्दी जल्दी। यस, तो डोमेन को हम बोलते हैं प्री इमेज भी बोलते हैं, ठीक है, वेरी गुड। इसी तरह हम रेंज को क्या बोलते हैं, दूसरा नाम क्या था रेंज का, that is image. चलिए आपको ये याद है, बहुत अच्छी बात है। चलिए अब क्वेश्चंस को निकालते हैं। अब आपको यहाँ पे निकालना है डोमेन। तो डोमेन यहाँ पे क्या हो जाएगा, वो जल्दी से मेरे करने से पहले आप जल्दी से बताइए आंसर। तो डोमेन आपकी वैल्यू क्या आएगी, प्री इमेज देखिए किसकी बन रही है, इमेज किसकी बन रही है, जिसके एरो डायग्राम है वही आपकी डोमेन होगी। चलिए किसके साथ एरो मैपिंग हो रही है वो यहाँ पे वैल्यू लिखिए, that is one comma two comma three comma four comma five. यहाँ पे सिक्स आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा सिक्स, क्योंकि सिक्स की आगे एरो मैपिंग नहीं हो रही है या एरो डायग्राम से हम सिक्स को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं। इट मीन्स सिक्स रिलेशन नहीं बना रहा, ठीक है गाइज। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है कि जिसकी मैपिंग हो रही है वही एलिमेंट्स हमारे क्या कहलाएंगे, डोमेन कहलाएंगे। क्लियर है? तो नेक्स्ट हमने क्या निकालना है, कोडोमेन। तो कोडोमेन तो सबसे इजी होता है, क्यों? क्योंकि सेट ऑफ इमेजेस को हम क्या बोलते हैं, कोडोमेन बोलते हैं। आप बोल सकते हैं जो आपका सेकंड सेट होता है उसके सारे के सारे एलिमेंट्स को हम कोडोमेन बोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख लीजिए फटाफट आपके कौन कौन से एलिमेंट आ जाएंगे इस सेट ए में, ये दूसरे वाले सेट ए में, that is One comma two comma three comma four comma five comma six, जिनकी इमेजेस बन भी रही है, जिसकी नहीं भी बन रही है, वो सारे के सारे हमारे क्या कहलाएंगे, कोडोमेन कहलाएंगे। ठीक है गाइज, अब आप बताएंगे रेंज। तो यहाँ पे आप बताएंगे इमेजेस। रेंज में आपने क्या बताना है, इमेज भी बोलते हैं, तो यहाँ पे किसकी इमेज बन रही है, ये सारे एलिमेंट्स की क्या बन रही है, इमेज बन रही है। तो एलिमेंट्स क्या है, two comma three comma four comma five comma six. तो ये सारे के सारे एलिमेंट्स हमारे क्या हैं, रेंज कहलाते हैं। ठीक है गाइज, इसको निकालने का तरीका क्या था, आप यहाँ पे रिलेशन से देख सकते थे, जिसको हम x बोल रहे हैं और इसको y बोल रहे हैं, इसको x बोल रहे हैं, इसको y बोल रहे हैं, ऐसे हमने सबको x और y की फॉर्म में लिया है। तो जो हमारा x होता है, जो हमारा इनपुट होता है, यहाँ पे आप देखेंगे इस वाले को हम x बोलेंगे और इसको हम y बोलेंगे। तो जो हमारा इनपुट होता है और जिसकी, जिसका मैपिंग हो रखी है उसी को हम क्या बोलते हैं, डोमेन बोलते हैं। ठीक है, और जो हमारा y होता है जिसको हम आउटपुट भी बोलते हैं, इसके अंदर जब हम रेंज निकालेंगे, रेंज को हम दूसरा नाम बोलते हैं इमेज, तो जिसके साथ मैपिंग हो रखी है वही वैल्यू हमारी रेंज कहलाएगी। तो यहाँ पे आप इजीली देख पाएंगे कि मैपिंग किसके साथ हो रखी है, टू से लेके थ्री फोर फाइव सिक्स तक। तो यही हमारा क्या आ जाएगी आंसर, ये हमारा रेंज का आंसर आ जाएगा। और आपको फाइनली पूछा था what is codomain, तो कोडोमेन आपको अच्छे से समझ आ गया है। इस पूरे सेट को, सेकंड वाला जो पूरा सेट है, इसको हम क्या बोलते हैं, कोडोमेन बोलते हैं। ठीक है, तो कोडोमेन में ये सारे के सारे एलिमेंट्स आ जाते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो यहाँ पे आपने अच्छे से समझ लिया कि कोडोमेन कैसे निकालते हैं, डोमेन कैसे निकालते हैं और रेंज हम कैसे निकालते हैं किसी भी एक रिलेशन की। ये बहुत बेसिक सा था क्वेश्चन जिसमें मैंने आपको ये कंसेप्ट समझाने की कोशिश की है। I hope आपको ये समझ अच्छे से आ ही गया होगा, बट स्टिल अगर किसी बच्चे को अभी भी इसमें कोडोमेन रेंज निकालने में कोई डाउट है तो वो वीडियो को दोबारा देख सकता है। अगर फिर भी उसे कोई डाउट रहता है तो वो कमेंट बॉक्स पे हमसे पूछ सकता है।